नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमें रामायण का पाठ किस तरह से करना चाहिए, क्योंकि बहुत से लोगों के मन में ये इच्छा होती है कि हम रोज रामायण का पाठ करें और किसी के पास समय कम होता है या किसी के पास समय ज़्यादा भी होता है। तब आप कम समय में कितने दोहे पढ़ें और ज़्यादा समय में कितने दोहे पढ़ें और कहाँ कहाँ पर हमें विश्राम लेना चाहिए और रामायण पढ़ने की सही विधि क्या है, किस लय में हमें रामायण को पढ़ना चाहिए, हमें कितने दिनों में रामायण को समाप्त कर देना चाहिए, कितनी विधियां होती हैं रामायण को पढ़ने की। तो यही सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, इस तरह से सबसे पहले तो हमें रामायण की एक पुस्तक चाहिए। ये मेरी सासू माँ के टाइम की है, पुरानी पुस्तक है, आप देख सकते हैं काफ़ी पीले हो गए हैं इसके पन्ने। और इस तरह से एक कपड़ा चाहिए और इसके बाद ये देखिए व्यासपीठ है लकड़ी का, तो वो चाहिए होगा हमें, क्योंकि हमें कोई भी धार्मिक पुस्तक गोद में रखकर या ज़मीन में रखकर नहीं पढ़नी चाहिए। और फिर इसके बाद देखिए इन चीज़ों के साथ साथ इस तरह से हमें एक आसन चाहिए होगा, आसन पर बैठकर ही आप पाठ करें। तो चलिए अब जान लेते हैं कि किस तरह से हम रामायण का पाठ कर सकते हैं। कम समय है तब कितने दोहे पढ़ें या अधिक समय है हमारे पास तब कितने दोहे हमें पढ़ने चाहिए। तो देखिए, रामायण के पाठ के लिए आप तीन तरीके से रामायण का पाठ किया जाता है। एक तो होता है नवांग पारायण विधि, एक होता है मास पारायण विधि और एक होता है अखंड रामायण। तो जब हम नई रामायण लेकर आते हैं तब हमें अखंड रामायण करानी होती है, पढ़नी होती है, मतलब 24 घंटे में उसको समाप्त किया जाता है। और नवांग पारायण जो विधि होती है उसमें 9 दिनों के अंदर हमें रामायण को समाप्त करना होता है। इस तरह का पाठ जो होता है वो नवरात्रि में या नौ दुर्गा आती हैं, गुप्त नवरात्रि आते हैं, इस तरीके से 9 दिन में हमें ये रामायण का पाठ समाप्त करना होता है। और एक उठता है मास पारायण विधि। तो मास पारायण विधि में दिया भी होता है, जहाँ जहाँ पर हमें विराम करना होता है, विश्राम करना होता है, वो दिया होता है, मोटे मोटे अक्षरों में लिखा होता है। और यहाँ पर देखिए मैंने ये लगा रखा है, ये देखिए मास पारायण छठा विश्राम। तो इस तरीके से वहाँ दिया होता है, मोटे मोटे अक्षरों में आपको मिल जाएगा। तो वहाँ विश्राम करते हुए आपको 30 दिनों में के अंदर ये रामायण समाप्त करनी होती है, मास पारायण। और ये जो 3 विधियां हैं ये तो रामायण में ही दी हुई हैं। इसके अलावा अगर आप रोज रामायण का पाठ करना चाहते हैं, क्योंकि कई बारी होता है मन में इस तरह की इच्छा होती है कि हम रोज रामायण का पाठ करें, तो आप कम से कम 3 दोहे तो पढ़ ही लें। और अगर बहुत ज़्यादा समय कम है आपके पास, थोड़ा भी समय नहीं है, तब आप एक दोहा पढ़ें, और नहीं तो हो सके तो कम से कम 3 दोहे तो आपको पढ़ने ही चाहिए। इसके अलावा आप 5 दोहे, 7 दोहे, 9, 11, जितना आपके पास जैसा समय है उस हिसाब से आप पढ़ लें। और ये दोहे करने से पहले शुरुआत में आपको समय ज़्यादा लगेगा, क्योंकि शुरुआत में आपको देखिए ये जो पूर्व पूजा दी हुई होती है, पढ़ने से पहले की पूजा, षोडशोपचार से आप पूजन कर लें, सभी देवी देवताओं का आह्वान कर लें। इसमें दिया हुआ है सभी देवी देवताओं के आह्वान के बारे में भी दिया हुआ है, तो वो आप कर लें। और इसके बाद चंदन पुष्प अक्षत से पूजन कर लें। और चंदन पुष्प अक्षत से तो आप जब भी पढ़ेंगे, रोज मतलब पढ़ेंगे तो रोज ही आपको पूजन करना होगा। और इसके साथ ही आप जब भी पाठ करें तो एक दीपक जरूर प्रज्वलित कर लें, क्योंकि अगर कोई सुनने वाला है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर कोई नहीं सुनने वाला है तो दीपक जो होता है वो हमारे सभी पूजा कर्म कांडों का साक्षी होता है, तो आप एक दीपक प्रज्वलित कर लें। और फिर इसके बाद देखिए मैं बता देती हूँ, यहाँ देखिए ये प्रथम सोपान है बालकांड, और इसमें सारे श्लोक दिए हुए हैं। ये देव स्तुति वंदना के श्लोक हैं, तो ये पढ़ने पड़ेंगे आपको स्टार्टिंग में। और इसके बाद ये देखिए यहाँ सोठा दिया हुआ है, फिर चौपाई दी हुई है और ये दोहा दिया हुआ है। तो चौ से चौपाई, दो से दोहा, सो से सोरठा, तो इस तरह से ये दिए हुए हैं। तो देखिए जब आप शुरू करेंगे तो देव वंदना स्तुति के जो श्लोक हैं वो करने के बाद आप सोरठा पढ़ेंगे, फिर चौपाई पढ़ेंगे, फिर दोहा पढ़ेंगे। और इस एक दोहे के बाद जो भी चौपाई आएगी आप उसे पढ़ते हुए इस तरह से देखिए दूसरे दोहे पर आएंगे और फिर इसके बाद चौपाई पढ़ेंगे, फिर ये तीसरा दोहा आएगा। और आप देख सकते हैं तीसरा जो दोहा है उसमें का और खा दिया हुआ है, तो जब आप दोनों पढ़ लेंगे तब ये एक माना जाएगा। ये का और खा अलग गिनती में नहीं है, ये एक दोहा है, ये आप देख सकते हैं। तो इस तरह से पहला दोहा, दूसरा दोहा, फिर ये तीसरा दोहा। और जब आप नेक्स्ट डे शुरू करेंगे रामायण को पढ़ना, तब आप इसी दोहे को पढ़कर वापस से शुरू करेंगे। ये नहीं कि आप चौथे दोहे से शुरू करें, आपको इसी तीसरे दोहे से शुरू करना होगा, तभी आपका जो रामायण का पाठ है वो सही माना जाएगा। क्योंकि अगर आप चौथे दोहे से शुरू करेंगे तो आपकी जो रामायण है वो खंडित हो जाएगी, और इस तरह से अगर आप करते हैं तो आपकी रामायण जो है वो अखंड मानी जाती है। तो आप इस तरह से करेंगे। और इसके बाद करते हुए आप जहाँ पर भी पढ़ें कोशिश करें आप सीधे हाथ पर समाप्त करें रामायण, और नहीं तो आप देख लें अपने हिसाब से, आप जिस तरह से कर रहे हैं श्लोक 3, 5, 7, उस तरह से देख लें आप आपका कहाँ आ रहा है। और इसके बाद मैं आपको बता देती हूँ कि मैं किस तरह से पढ़ती हूँ रामायण, और हो सकता है आप मुझसे अच्छे से पढ़ते हों। तो चलिए अब देख लेते हैं कि मैं किस तरह से पढ़ती हूँ रामायण। तो देखिए चौपाई है, उसमें इस तरह से: वंदौ गुरु पदु पदुम परागा, सुरुचि सुबास सरस अनुरागा, अमिय मूर मैं चूरन चारु, समन सकल भव रुज परिवारू। सुकृति संभुतन बिमल विभूति, मंजुल मंगल मोद प्रसूति। जन मन मंजु मुकुर मल हरनी, किए तिलक गुण गन बस करनी। श्री गुरुपद नख मन गन ज्योति, सुमिरत दिव्य दृष्टि ही होती। दलन मोह तम सो सप्रकाशु, बड़े भागुर आवई जासु।
उगरही बिमल बिलोचन ही के, मिटही दोष दुख भव रजनी के। सूजही रामचरित मणि मानिक, गुपुत प्रकट जहाँ जो जेहि खानिक। इसके बाद ये दोहा, जथा सुअंजन अंज द्रग, साधक सिद्ध सुजान। कौतुक देखत शैलवन, भूतल भूरी निदान। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। इस तरह से आपको पढ़ना है। और एक ध्यान देने योग्य बात, जैसे आप तीसरा जो दोहा है वो यहाँ समाप्त करेंगे, फिर इसके बाद जब चौथा शुरू करेंगे तो यहाँ से आपका नेक्स्ट डे में पहला ये माना जाएगा। और ये जो आप मतलब चौथा पढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले आपको ये दोनों पढ़ने होंगे, तो ये गिनती में नहीं लिए जाएंगे आपके। आपका पहला दोहा यहाँ से ही शुरू किया माना जाएगा। इस तरह से आप देख लें। और आशा है आप सभी को जानकारी पसंद आई होगी। मेरा ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।